दोस्तों बॉलवुड इंडस्ट्री में वैसे तो बहुत से चुलबुली आदाकारा हैं लेकिन रंभा जैसा कोई नहीं जिन्होंने नब्बे के दशक में साउथ सलीकर बॉलवुड के फिल्मों में अपने चुलबुले नटकट अंदास से दर्शकों को ऐसा कायल कर दिया कि रंभा के बॉलवुड से दूरी बनानी के बाद भी आज दर्शक इनकी अदा के दिवाने बन बैठे हैं लेकि दोस्तों कि आप जानते हैं कि नब्बे की दर्शक में अपने चुलबुले नटकट अंदास से दर्शकों को दिवाना बनाने वाली अबिनेतरी रंभा ने न स बहुत जादा पसंद करते हैं अगर आप भी इनके उनी दिवानों से रूबर होना चाते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के आंद तक बनी रहें और साथ ये खुबसूरत अबनेतरी के लिए आप हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूले बॉलिवुड में अपने फिटनस के लिए मशूर अबिनेता अनिल कपूर का नाम इस लिस्ट में सबसे पहले शिमार है जो कि रंभा के उन दीवानों में से एक हैं जो रंभा को बहुत ही जादा पसंद करते हैं तरह सल दीवानी का मतलब ये रही कि आशिक बल्कि ये तो इनके बहुत ही अच्छे दोस्त हैं दोनोंने एक साथ घर वाली बाहर वाली फिल्म में स्क्रीम शेयर किया था जहां इन्हें रवीना से जादा इनका नेचर बहुत ही पसंद आया था तब ही वो इनके अच्छे वेवाथ से इतने जादा परभावित हुए कि वो इन्हें दोस्त के रूप में पसंद करने लगे थे बॉलिवर्ड इंडस्ट्री के भाई जान गानी की सल्मान खान का नाम भेस लिस्ट में शुमार है जो रंभा को बहुत ही जादा पसंद करते हैं और इन्हें अपना दोस्त मानते हैं तरसल दोनों की दोस्ती की शुरवात बंधन फिल्म के सेट पर हुए जोहां दोनों ने इस फिल्म की शूटी के दौराद काफी समय एक दूसरे के साथ बिताया और उसे समय सल्मान खान को पता चला कि रंभा कि इतनी ओपन माइंड़ है जो कि अपने दिल में किसी को लेकर गिले शुक्वे नहीं रखती और सभी के साथ अच्छे से रहती है बॉलिवड में कभी आक्शन तो कभी धाकर कॉमेटी से सभी का दल जीतने वाले अब नीता गोविन्दा का नाम भी इस लिस्ट में शिमार है जो रंभा के बहुत अच्छे दोस्त हैं इसलिए येने काफी पसंद करते हैं आपको बता दे कि दोनों की दोस्ती की शुरपाद बेटी नमबर वन फिल्म की शूटिंग से हुई थी जहां दोनों की दोस्ती इतनी जादा गहरी हो गई थी कि दोनों ने एक साथ कई फिल्मों में काम किया जिन में क्योंकि मैं जूट नहीं बोलता प्यार दिपाना होता है और त्री रोजर्स जैसी फिल्में शामिल है इस लिस्ट के आखरी कड़ी में अन्ना के नाम से मशूर अबिनेता सुरी शेटी का नाम शामिल है जो कि हर अबिनेता की तरह ही रंभा को बहुत पसंद करते हैं दरसल दोनों ने एक साथ कई फिल्मों में काम किया है लेकिन इनकी दोस्ती की शिरुवात क्रोध फिल्म से हुई थी जहां शूटिंग के दौरान दोनों के बीच काफी अच्छे बॉंडिंग हो गई और तभी से आज तक सुनेल शेटी रंभा के बहुत अच्छे दोस्त बने हुए हैं तो दोस्तों आपको रंभा की कौन से फिल्म सबसे ज़्यादा अच्छी लगी थी आप हमें उस फिल्म का नाम कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके ज़रूर बताए और साथ ही बॉलवर जगत से जुड़ी ऐसी मसालदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करणा ना भूले